दोस्तों नमस्कार। अगर आपको याद होगा 30 अक्टूबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट ने जब मनीष सिसोदिया की जमानत रद्द की थी, उस समय ये कहा था ईडी को और सीबीआई को कि आप अपने इन्वेस्टिगेशन को जल्दी कंप्लीट करिए। अब ईडी की तरफ से ये कहा जा रहा है कि इन्वेस्टिगेशन जिसमें केजरीवाल और आम आदमी पार्टी जो लीकर घोटाले में सम्मिलित हैं, उसकी इन्वेस्टिगेशन ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है। दोस्तों 22 महीने की जांच पड़ताल के बाद, करीब 18 लोगों को अरेस्ट करने के बाद 8 चार्जशीट ईडी की तरफ से दायर की गई है और इसमें केजरीवाल और आम आदमी पार्टी के साथ साथ 40 लोगों का नाम है। और इसकी पूरी जानकारी मैं आपको लगातार अपने वीडियोस में देता रहा हूं। अगर आपने नहीं देखा है तो केजरीवाल फाइल्स के नाम से एक प्लेलिस्ट मैंने बनाई हुई है। जो भी डॉक्यूमेंट्स मेरे सामने आए, जो भी कोर्ट कार्रवाई हुई, उसकी डिटेल्ड एनालिसिस मैंने उन फाइलों में दी है। आप जाके वो वीडियो देख सकते हैं। इसीलिए उस पूरे फोल्डर का नाम मैंने केजरीवाल नामा और केजरीवाल फाइल्स रखा है, ताकि आपको ढूंढने में दिक्कत नहीं हो। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वहां पे आपको प्लेलिस्ट मिलेगी, वहां पे आपको सारी जानकारी डेट वाइज मिल जाएगी। आज जो चर्चा मैं करने वाला हूं दोस्तों, अगर आप मेरे को लगातार देखते रहे हैं तो मैं हमेशा से ये कहता रहा हूं कि ये 100 करोड़ का घपला नहीं हो सकता। केजरीवाल इतना छोटा गेम नहीं खेलेगा। केजरीवाल बहुत लंबी सोचेगा, ये चाहेगा कि मैं सत्ता में रहूं या नहीं रहूं, शीश महल या शीश महल जैसी शान शौकत मेरे पास लाइफ लॉन्ग रहनी चाहिए, मेरे परिवार के पास रहनी चाहिए, चाहे वो हिंदुस्तान में हो या हिंदुस्तान के बाहर। इसीलिए मैं कभी भी इस आंकड़े को मानने को तैयार नहीं था कि शराब घोटाला मात्र 100 करोड़ का है। अब ईडी का यह कहना है कि जो शराब घोटाला है वो 1100 करोड़ का है और उस 1100 करोड़ में अभी तक करीब 244 करोड़ रुपए की जो संपत्ति है उसको ईडी अटैच कर चुकी है, जब्त कर चुकी है। अभी बाकी संपत्तियों की खोज बाकी है। दोस्तों उसमें भी मुझे शक है, क्योंकि जब आप आज की दुनिया में क्रिप्टो करेंसी की बात कर रहे हैं और इंटरनेशनली आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं अपने मोबाइल से और लैपटॉप से, मुझे नहीं लगता कि कोई भी समझदार व्यक्ति इतनी मूर्खता करेगा कि वो प्रॉपर्टीज खरीदेगा और उसके एड्रेस या फेक एड्रेस या बेनामी प्रॉपर्टी खरीद के अपने आप को एक्सपोज करेगा। मुझे नहीं लगता केजरीवाल इतनी मूर्खता करेगा। इसीलिए अपने मोबाइल का पासवर्ड नहीं देने का मतलब आज भी मैं ये कह रहा हूं, उसमें कहीं ना कहीं या तो फॉरेन अकाउंट्स या क्रिप्टो करेंसी की डिटेल उस तहखाने में होंगी जिसका पासवर्ड केजरीवाल के पास है और जो देने को तैयार नहीं। इस बात को भी हमें समझना होगा कि 1100 करोड़ रुपए का जो घपला है उसका पर्पस बहुत सिंपल है।
अगर आज आप आंकड़े देखें तो दिल्ली सरकार को करीब 7,500 करोड़ रुपए का रेवेन्यू प्राप्त हुआ है दिल्ली में शराब बेचने से, और केजरीवाल के टाइम पे ये रेवेन्यू था करीब साढ़े तीन हजार करोड़, करीब 2400 करोड़ के आसपास का। अब आप उम्मीद लगा लीजिए कि ये पूरा जो घपला है ये करीब 5000 करोड़ रुपए का खेल हुआ है इस पूरे में। आरोप प्रत्यारोप लगते रहेंगे कि इतना नहीं है, लेकिन आप इस बात को मानिए कि जो रेवेन्यू हुआ जिसमें 5000 करोड़ का घपला हुआ, तो इसके एक तिहाई हिस्सा आम आदमी पार्टी या केजरीवाल को मिला होगा। उसका लॉजिक बहुत सिंपल है। एक तो जो व्यापारी इतना बड़ा रिस्क लेंगे, रिश्वत देंगे, कैश ट्रांसफर करेंगे, सब कुछ करेंगे, वो इसलिए नहीं कर रहे कि उनको प्रॉफिट हो रहा है, वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनको जरूरत से ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है। और उस लालच में, उस एक्स्ट्रा गेन को लेकर अगर उनको एडिशनल रिस्क लेना पड़ा तो कोई भी व्यापारी ये समझेगा कि ये रिस्क लेना वर्थ है, क्योंकि सौ रुपए लगा के अगर मेरे को तीन सौ रुपए मिल रहे हैं तो मैं रिस्क क्यों ना लूं। आज सवाल इस बात को लेकर है। तो पहली बात तो आपको यह समझनी होगी कि ये जो घपला है इसमें अगर 1100 करोड़ रुपए केजरीवाल या आम आदमी पार्टी के खाते में ईडी बता रही है, तो ये टोटल जो घपला हुआ होगा ये करीब तीन से चार हजार करोड़ का हुआ होगा, क्योंकि इसमें साउथ ग्रुप और वहां के पॉलिटिशियन जैसे कविता का नाम आया, आम आदमी पार्टी का नाम आया, और इस बात को भी मैं मानने को तैयार नहीं हूं कि आम आदमी के पार्टी के नेता इतने ईमानदार और शरीफ हैं कि 100% पैसा उन्होंने आम आदमी के अकाउंट में जमा करा दिया होगा। अब ये इन्वेस्टिगेशन की बात है, लेकिन क्या आपको लगता है कि जिसको हजार करोड़ रुपए मिल रहा हो उसने अपने लिए कुछ ना रखा हो? क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि इसमें ना कोई आपको रसीद देगा, ना इसमें कोई बैंक अकाउंट होगा, तो ये पैसा जाएगा कहां? इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ये सब पैसा उन रास्तों से अलग-अलग जगह गया होगा जहां पे भारत की जो बैंकिंग सिस्टम है उसकी पहुंच नहीं होगी। और ये बात हमें माननी होगी कि आज की दुनिया में क्रिप्टो करेंसी एक ऐसी चीज है जिसमें किसी भी ज्यूरिडिक्शन में किसी भी सरकार का दखल नहीं है। ये एक पैरेलल इकोनॉमी है। सारे क्रिमिनल, सारे माफिया आजकल क्रिप्टो करेंसी का काफी हद तक इस्तेमाल करते हैं क्योंकि वो किसी की पकड़ में नहीं आता है। और यही कारण है कि जो क्रिप्टो करेंसी का वैल्यूएशन इतना ज्यादा हो जाता है क्योंकि उसमें दो नंबर का पैसा लगता है, और जिसके पास दो नंबर का पैसा है वो वैल्यूएशन नहीं देखता, उसको तो सिर्फ उस पैसे को पार्किंग करनी होती है।
और जो पहले पार्क कर लेता है उसको उसका फायदा मिलता है, और बाद में जो लोग होते हैं जब वो उस क्रिप्टो करेंसी को खरीदते हैं तो डेफिनेटली उसकी वैल्यूएशन काफी बढ़ जाती है। इस बात को हमें समझना होगा। तो यही कारण है दोस्तों कि अगर हम बात करें 1100 करोड़ की, तो जो ईडी के हाथ लगेगा वो वो संपत्ति लगेगी जो लोगों ने खरीदी है। जैसे कि एक नेता अभी जेल में है, उन्होंने अपने परिवार के नाम पे पिछले कुछ दिनों में कुछ प्रॉपर्टीज खरीदी थी जहां पे वो किराए पे रह रहे थे। आज शायद उनके वहां पे 3 या 4 घर हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये वहां के प्रॉपर्टी डीलर बोल रहे हैं। तो ये जानकारी भी आने वाले समय में पता लगाएगी ईडी कि या तो ये नेता या इनके रिश्तेदार, चाहे इनके साला साली हो, सास ससुर हो, रिश्तेदार हो, चाचा भतीजा हो, जो भी हो, जो भी इनके करीबी होंगे वहां पे प्रॉपर्टीज खरीदी गई होंगी और अभी प्रॉपर्टी उनके नाम पे और बाद में शायद वो प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो जाए, इस बात का ध्यान रखा जाएगा। अचानक इन लोगों के पास इतना पैसा कहां से आया कि अचानक इन्होंने 2 से 3 प्रॉपर्टीज खरीद ली। अब ये बात अलग है कि वो उनके नाम पे नहीं है, तो ये बड़े आसानी से निकल सकते हैं ये कह के कि ये प्रॉपर्टी हमारी नहीं है, रिश्तेदारों की, हम क्या करें। लेकिन उसी जगह पे प्रॉपर्टी खरीदना जहां इनकी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, जहां पे ये पहले किराए पे रह रहे थे, उसी के आसपास प्रॉपर्टीज खरीदना, ये क्या बताता है, इस बात को समझना होगा। दूसरी तरफ जो सुप्रीम कोर्ट का बड़ा एक इंटरेस्टिंग अभी कल एक जजमेंट आया है कि आप किसी भी करप्ट इंसान को पकड़ने से पहले ये सुनिश्चित करें कि उसने करप्शन किया है। मुझे लगता है कि ये सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट करप्ट लोगों के लिए एकदम, जिसको आप कहते हैं संजीवनी का काम करेगा। क्योंकि दोस्तों, कौन है जो रसीद दे के रिश्वत देता है, कैसे आप पता लगाओगे? आजकल तो जो रिश्वत के तरीके हैं, जैसे विजय नायर। अब विजय नायर कौन है? कोई सरकारी अधिकारी तो है नहीं, आम आदमी पार्टी का बंदा है, ये भी आप कैसे कह सकते हो, क्योंकि वो तो अपने आप में एक प्राइवेट कंपनी चला रहा था। वो किसी तरह से केजरीवाल और आम आदमी के संपर्क में आया और उसने इनके साथ मिलकर ये बड़ा खेल किया। और मजे की बात यह है कि विजय नायर ने सिर्फ 100 करोड़ रुपए साउथ ग्रुप से नहीं मांगे थे। ईडी के अनुसार विजय नायर ने 100 करोड़ से ज्यादा ऊपर के पैसे और मांगे थे ताकि कुछ फायदा उसको भी हो। इसी आधार पर मैं ये कह रहा हूं कि आप ये मत समझिए कि जितना पैसा इन लोगों को उगाही के लिए कहा गया था इन्होंने उतना ही किया होगा, ऐसा नहीं है, उससे ज्यादा किया होगा, क्योंकि कुछ तो पार्टी फंड में और पार्टी के काम में लगेगा, बाकी अपनी भी तो जिंदगी सुधारनी है। पूरी जिंदगी गली गली घूम के वोट मांगने से कोई जरूरी तो नहीं है कि आपको हर बार सत्ता मिल जाए। कब तक आप टैक्स पेयर को फ्री बिजली फ्री पानी के नाम पे ललचाते रहेंगे? कभी तो उनको समझ में आएगी कि उनके साथ धोखा हो रहा है, उन्हीं का जेब का पैसा कट रहा है। तो ये जो फ्री बीज के फॉर्मूले हैं इनकी भी एक्सपायरी डेट होती है, ये भी ज्यादा दिन नहीं चलते। आपने लोकसभा चुनाव में देख लिया, कि इतना सब कुछ 10 साल तक डेवलपमेंट फंड के नाम पे भारत सरकार ने, मोदी सरकार ने फ्री घर दिए, राशन दिया, सब कुछ दिया, लेकिन वोट नहीं मिले। यही स्थिति केजरीवाल की भी हो सकती है, आम आदमी पार्टी की भी हो सकती है कि पूरी जिंदगी ये फ्री बिजली, फ्री पानी और एजुकेशन और हेल्थ के नाम पे जो आप जनता को गुमराह कर रहे थे, वो धीरे धीरे चीजें एक्सपोज हो रही हैं। क्योंकि हाउसिंग के ऊपर, स्कूल के ऊपर, हॉस्पिटल के ऊपर सब जगह केसेस चल रहे हैं। करीब 30 केसेस इन्वेस्टिगेशन इस समय केजरीवाल सरकार पे चल रहे हैं। तो वो सब चीजें सामने आएंगी तो सब जगह भंडाफोड़ होगा। फिर आप सत्ता में नहीं होंगे तो आपको शान शौकत कैसे मेंटेन होगी। इसीलिए जो लीकर घोटाला हुआ है उसमें बहुत सारा पैसा पर्सनल अकाउंट में भी गया होगा, जिससे पर्सनल एसेट खरीदे गए होंगे, चाहे हिंदुस्तान में या हिंदुस्तान के बाहर। अब आम आदमी पार्टी का यह कहना कि जी आपको कोई एविडेंस नहीं मिला, तो अब आप ये बता दीजिए, केजरीवाल साहब को बोल दीजिए कि आप अपना पासवर्ड दे दें। अगर ईमानदार हैं और उसमें कोई एविडेंस नहीं है तो छुपा क्यों रहे हैं? ये बात इंपॉर्टेंट है। तो कहने का मतलब यह है कि आज की तारीख में, मैंने इस पर एक पहले भी वीडियो बनाया था कि अगर कोई मूर्ख होगा वो ही मनी ट्रेल छोड़ेगा। आज सब समझदार हैं और जो घपला करते हैं वो ज्यादा स्मार्ट होते हैं। अगर वो स्मार्ट नहीं होते तो घपला नहीं कर पाते। तो जो चोर होता है वो पुलिस से ज्यादा स्मार्ट होता है। वो बात अलग है कि बाद में पुलिस उसको पकड़ लेती है, लेकिन रोक नहीं पाती उसकी चालबाजी को, क्योंकि वो स्मार्टनेस से सिस्टम को चकमा देके अपना काम कर जाता है। यही बात भ्रष्टाचारियों की है। वो उसी सिस्टम को तोड़ते हैं, उसी सिस्टम में से लूपहोल निकालते हैं, उसी सिस्टम में से रिश्वत के रास्ते निकालते हैं और पकड़े नहीं जाते। और फिर सुप्रीम कोर्ट का यह कहना कि पहले आप सुनिश्चित करो कि उसने रिश्वत ली है, तब आप उस पर रेड करो, उस पर ट्रैप बिछाओ। मुझे लगता है कि शायद हम कौन सी दुनिया में हैं, शायद सुप्रीम कोर्ट के जजेस को समझना होगा कि जो करप्ट और रिश्वतखोर लोग हैं वो भी बहुत क्रिएटिव हैं। किस तरह से आपको नहीं पता कि रिश्वत ली जाती है, कभी मैं इस पे अलग से चर्चा करूंगा कि कितनी तरीके से अलग-अलग डिपार्टमेंट में रिश्वत दी, चाहे वो एजुकेशन डिपार्टमेंट हो, सर्टिफिकेट इश्यूज करने के नाम, इवन कोर्ट में, जुडिशरी में किस तरह से रिश्वत ली जाती है, सब फाइल नहीं मिल रही। जब तक आप लोअर जुडिशरी में पैसा नहीं दोगे तब तक फाइल नहीं मिलती। ये भी एक तरीका है। तो इसीलिए जितना जल्दी डिजिटाइजेशन होगा तो कम से कम फाइल खोने का जो टेंशन है, वो जो रिश्वत है, वो रुक पाएगी। खैर, अब सवाल इस बात का है कि ईडी जो 1100 करोड़ रुपए की अब बात कर रही है, अब ये देखना है कि ईडी कौन-कौन सी संपत्ति पे हाथ डालती है, कहां-कहां डालती है, क्या ईडी देश के बाहर भी नजर रखे हुए है या नहीं, क्या ईडी की जानकारी क्रिप्टो करेंसी है या नहीं, और कौन से तरीके हैं, क्योंकि इंडियन ज्यूरिडिक्शन में कोई ज़रूरी नहीं कि सारा पैसा मिल जाए।
आपको क्या लगता है दोस्तों कि जो 1100 करोड़ रुपए की रिश्वत ली गई या जो घोटाला किया गया सरकार के द्वारा, बाकी जो प्राइवेट वेंडर्स हैं उन्होंने जो किया वो अलग, आपको क्या लगता है ये 1100 करोड़ रुपए कहां कहां गया होगा? क्या सोने में गया होगा? क्या ये मनी रोटेशन में चल रहा होगा? सोना खरीद के जो अपने व्यापारियों को दे दिया होगा कि आप इसको यूज करो और जब हमें ज़रूरत होगी हम ले लेंगे या इस पे हमें ब्याज दे दीजिएगा। क्या ये दो नंबर का पैसा मनी रोटेशन में है? क्या ये दो नंबर का पैसा स्टॉक मार्केट में लगा है? क्या ये दो नंबर का पैसा प्रॉपर्टी में लगा है? क्या ये पैसा क्रिप्टो करेंसी में है या फॉरेन करेंसी में किसी और देश में है? आपको क्या लगता है दोस्तों? आपको क्या लगता है ये 1100 करोड़ रुपए जो घपले का हुआ, इन लोगों ने कहां लगाया होगा? हो सकता है कि आपके सजेशन और आइडिया से ईडी को कोई रास्ता मिले, सुझाव मिले। आप अपने विचार कमेंट बॉक्स में लिखिए कि किस तरह से ये घपले का पैसे का इस्तेमाल हुआ होगा, ये जानना बड़ा इंटरेस्टिंग होगा। मीनवाइल आप इस वीडियो को शेयर कर लीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले दिनों में और इम्पोर्टेंट घटनाएं मैं आपके साथ शेयर करने वाला। और आने वाले दिनों में मैंने जैसे वादा किया था कि मैं एक financial channel, finance market and economy में जो गड़बड़ें हो रही हैं, जो बदलाव आ रहे हैं, उन दोनों की चर्चा मैं आपको से करने वाला, तो उसका भी इंतज़ार करिएगा। फिर मुलाकात होगी एक और महत्वपूर्ण मुद्दे के साथ। तब तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक ध्यान रखिए। फिलहाल वंदे मातरम।